देश के वर्तमान गृह मंत्री Amit Shah कह रहे हैं 2002 में हमने दंगाइयों को सबक सिखा दिया, तब से गुजरात में शांति छा गई। गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री Shankar Singh Vaghela कह रहे हैं, godhara में साजिशन आग लगाई गई और गुजरात दंगों के दम पर भाजपा देश की सत्ता में आ गई। शाह कह रहे हैं 2002 के बाद गुजरात में कभी कर्फ्यू लगाने की नौबत नहीं आई, तब से ऐसा सख्त प्रशासन हो गया है। वाघेला कह रहे हैं, उसके बाद से हर एक चुनाव में दहशत का माहौल बनाया जा रहा है, उसी के दम पर चुनाव जीता जा रहा है। शाह कह रहे हैं तब से कानून व्यवस्था का राज चल रहा है, जबकि वाघेला कह रहे हैं चुनावों में लोग डराए जाते हैं, बहन बेटियों को मुसलमान उठा ले जाएंगे, ऐसे ऐसे अफवाह उड़ाए जाते हैं। अब वर्तमान गृह मंत्री Amit Shah जो कह रहे हैं वो बात सच है, या फिर पूर्व मुख्यमंत्री Shankar Singh Vaghela जो कह रहे हैं वो बात सच है? वैसे दोनों बात का मर्म समझेंगे आप तो जान जाएंगे, दोनों लोग बता रहे हैं जो बदलाव की कहानी, वो दोनों की दोनों बात सच है। नमस्कार, मैं samar raj, Bolta Hindustan में आपका स्वागत है। Amit Shah की नजर में दंगाइयों का मतलब सिर्फ और सिर्फ मुसलमान है, इसलिए मुसलमानों के शांत बैठ जाने को गुजरात की शांति बता रहे हैं। एक खास रंग का गमछा पहने और एक खास तरह की विचारधारा ओढ़े लोग दंगा करें, हत्या करें, बलात्कार करें, उनकी गिनती दंगाइयों, बलात्कारियों, हत्यारों में नहीं की जा रही है। हाल ही में घटी तमाम घटनाएं इस बात का गवाह हैं कि भाजपा को फायदा पहुंचाने वाले लोगों के लिए सजा और सम्मान का पैमाना बदल दिया गया है। bilkis बानो के बलात्कारियों की आजादी का अमृत महोत्सव सबने देखा है। दर्जनों दंगाइयों को बेगुनाह बताकर रिहा कर देने की खबरों को सबने पढ़ा है, सबने सुना है। इसी के इर्द गिर्द बातचीत करते हुए गुजरात के पूर्व मुख्यमंत्री ने न्यूज लॉन्ड्री को दिए गए इंटरव्यू में खुलासा किया है। जिस अंदाज में बोलते रहे हैं Shankar Singh Vaghela, उसी अंदाज में modi शाह की राजनीति को एक्सपोज किया है। उन्होंने कहा है, गुजरात में अगर godhara न करवाया गया होता और नरेंद्र modi ने अपना राजधर्म निभाया होता तो देश की सत्ता में आने का इनका कोई चांस ही नहीं था। 2002 में दंगे के सिवा इन्होंने ऐसा क्या चमत्कार कर दिया कि आज ये लोग देश की सत्ता में आ गए।
एक गुजरात में अगर godhara में डब्बा जलाया नहीं गया होता और गुजरात में रायट्स नहीं होते, राजधर्म उस समय निभाया होता, तो बीजेपी को आने का सवाल ही पैदा नहीं होता था। 2002 में ऐसा कौन सा चमत्कार हुआ सिवा हिंदू मुसलमान लोगों ने वोट दिए?
शाह जिस शांति की बात कर रहे हैं उसकी पोल खोलते हुए Shankar Singh Vaghela बता रहे हैं, हर एक चुनाव में ऐसे भाषण दिए जाते हैं कि हम हैं तो आपकी बहू बेटियां सुरक्षित हैं, नहीं तो मियां लोग उन्हें उठा ले जाएंगे।
अगर ना ऐसे कि राइट आइडियोलॉजिकल स्टेट है और भाषण ऐसा होता था, हम है तो आपकी बच्ची है घर, अपने लड़के घर वापस आते हैं, अगर हम नहीं होंगे तो मुसलमान लोग आपके बच्चों को उठा ले जाएंगे।
इसके बाद तो Shankar Singh Vaghela मुस्लिम महिलाओं के साथ हुई ज्यादती की दास्तान सुनाते हैं, जिसे खुद babu bajrangi जैसे कुख्यात दंगाइयों ने स्वीकारा है, जिसकी गवाह खुद bilkis बानो जैसी महिलाएं आज भी न्याय की मांग कर रही हैं।
मुसलमानों को मारे नहीं, काटे गए बच्चियों को, प्रेग्नेंट बहनों को, बूढ़ों को, बिल्कुल राक्षस लोग बन गए, बनाए गए।
इस पूरे मामले को दो अलग नेताओं के दो अलग बयान के रूप में देखा जा सकता है, मगर बात का केंद्र यही है, गुजरात दंगा। इसलिए असल इंटेंशन को समझा जा सकता है। गृह मंत्री जिस भीड़ को संबोधित करते हुए दंगाइयों पर लगाम लगाने की बात कर रहे हैं, उन्हें पता है भीड़ जानती है दंगाइयों का मतलब मुसलमान बताया जा रहा है। भले ही लगभग सौ हत्याओं में शामिल kukrani खुलेआम चुनाव प्रचार कर रहा है, भले ही bilkis बानो के संस्कारी ब्राह्मण बलात्कारी खुलेआम घूम रहे हैं, मगर मुसलमानों पर लगाम लगाने की मंशा जानकर वो लहलोट हो रहे हैं। शायद यही वजह है कि तमाम बदहाली के बावजूद भाजपा को सबसे ज्यादा वोट दे रहे हैं।